नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये सवाल वैसे होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IES, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF, NDA जैसी परीक्षाओं में सीधे-सीधे ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन से। कल हमने आपसे पूछा था, हाल ही में वैज्ञानिकों ने निम्नलिखित में से कहां पर समुद्री कचरे का पता लगाने के लिए यूरोपियन उपग्रह का इस्तेमाल किया है? ए काला सागर, बी कैस्पियन सागर, सी एजियन सागर या डी अजोव सागर। Scientist use EU satellite to spot Aegean Sea litter. हाल ही में ग्रीक विश्वविद्यालय के शोधार्थियों ने एजियन सागर में समुद्री कचरे का पता लगाने के लिए यूरोपियन उपग्रह का इस्तेमाल किया है। इसके लिए उन्होंने एजियन सागर में दीवार के आकार का पीवीसी फ्रेम डिपॉजिट किया। एजियन सागर की लोकेशन की बात करें तो यह भूमध्य सागर के उत्तर में है और इसके पूर्व में तुर्की और पश्चिम में ग्रीस है। ये लोकेशन है एजियन सी की। तो कल के अभ्यास प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी एजियन सागर। आज के सेशन का पहला सवाल, ट्विटर ने किसे भारत में नया एमडी नियुक्त किया है? A Ayush Singh, B Maya Hari, C Manish Maheshwari, D Sandeep Puri. ट्विटर ने मनीष माहेश्वरी को भारत के लिए प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। 2018 में तरणजीत सिंह ने भारत के कंट्री डायरेक्टर के रूप में इस्तीफा दिया था तथा बालाजी कृष को अंतरिम अवधि के लिए यह प्रभार दिया गया था। माहेश्वरी पहले नेटवर्क 18 डिजिटल के सीईओ के रूप में कार्य कर चुके हैं। माहेश्वरी ट्विटर के उपाध्यक्ष और एशिया प्रशांत के प्रबंध निदेशक माया हरी को रिपोर्ट करेंगे। तो पहले सवाल का सही उत्तर है option C Manish Maheshwari. Question number two, निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट का परीक्षण किया है? A America, B Canada, C रूस या डी जापान।
रूस ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट का परीक्षण किया है। यह power plant Rosatom nuclear corporation के सहायक के रूप में काम करेगा। 70 मेगावाट क्षमता वाले इस प्लांट के इसी साल दिसंबर से चालू होने की संभावना है। इसके अलावा रूस से ही जुड़ी हुई एक और खबर हम आपको बता देते हैं। आज ही उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात के लिए रूस रवाना हुए हैं। इन नेताओं की मुलाकात व्लादिवोस्टोक समिट में होगी। अब बात करते हैं रूस की। रूस की राजधानी मॉस्को है। इसके तट तीन महासागरों, अटलांटिक, प्रशांत और आर्कटिक से लगे हुए हैं। रूस चौदह देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, जिसके पश्चिम में पोलैंड और लिथुआनिया है। वहीं दक्षिण में उत्तर कोरिया, चीन, मंगोलिया, कजाकिस्तान, अजरबैजान और जॉर्जिया हैं। दक्षिण पश्चिम और पश्चिम में यूक्रेन, बेलारूस, लातविया और एस्टोनिया के साथ साथ फिनलैंड और नॉर्वे के साथ यह अपनी सीमा साझा करता है। कोई अन्य देश अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को इतने देशों के साथ साझा नहीं करता। यह पश्चिम में कैस्पियन सागर, काला सागर और बाल्टिक सागर से और पूर्व में जापान सागर, अखोटस्क सागर और बेरिंग सागर से घिरा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, रूस। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला लाइसेंस प्राप्त मलेरिया वैक्सीन तैयार किया है? A Malawi, B Zambia, C Tanzania या डी केन्या। मलावी ने एक अभियान के दौरान दुनिया के पहले लाइसेंस प्राप्त मलेरिया वैक्सीन को लॉन्च किया है। हर साल इस बीमारी से हजारों बच्चों की मौत होती है। विकास में तीन दशकों से अधिक और लगभग एक बिलियन अमेरिकी डॉलर यानी 890 मिलियन यूरो के निवेश के बाद नया टीका मलावी की राजधानी लिलोंगवे में वितरित किया जाने लगा है। इस वैक्सीन को मॉस्क्यूरिक्स नाम दिया गया है, जो मलेरिया के खतरे को लगभग 40 प्रतिशत तक कम करेगा। मलावी की बात करें तो यह दक्षिण पूर्व अफ्रीका में एक लैंडलॉक्ड देश है। इसकी राजधानी लिलोंगवे है। यहाँ की मुद्रा मलावियन क्वाचा है। यह अपनी सीमा तंजानिया, जाम्बिया और मोजाम्बिक के साथ साझा करता है। मलावी दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक देश है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका सही उत्तर है option A Malawi. Question number fourth, Iran ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ बॉर्डर रिएक्शन फोर्स गठित करने की घोषणा की है? A Afghanistan, B Pakistan, C Bharat या डी तुर्की। ईरान ने पाकिस्तान के साथ बॉर्डर रिएक्शन फोर्स गठित करने की घोषणा की है। बीते दिनों ईरान की यात्रा पर रहे पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान और ईरानी राष्ट्रपति हसन रूहानी ने आतंकवाद से निपटने के लिए इसके गठन की सहमति जताई।
सीस्तान बलूचिस्तान क्षेत्र में ईरानी सुरक्षा बलों पर आतंकी हमले के मद्देनजर यह निर्णय लिया गया है। अब ईरान की भौगोलिक स्थिति की बात करें तो ईरान की राजधानी तेहरान है। ईरान उत्तर में अजरबैजान, अर्मेनिया, तुर्कमेनिस्तान और कैस्पियन सागर, पूर्व में पाकिस्तान और अफगानिस्तान, दक्षिण में फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी और पश्चिम में तुर्की और इराक से घिरा हुआ है। ईरान में चाबहार बंदरगाह की स्थिति इसके सामरिक महत्व को दर्शाती है। साथ ही इसके दक्षिण में स्थित हॉर्मुज जलसंधि भी इसके महत्व को बढ़ाती है। यहाँ हॉर्मुज जलसंधि है। इस तरह क्वेश्चन नंबर फोर्थ इसका सही आंसर है option B Pakistan. Question number fifth, Bharat सरकार ने किस देश से दुग्ध उत्पादों के आयात पर प्रतिबंध का विस्तार किया है? A Bangladesh, B Brazil, C Pakistan या डी चीन। सरकार ने चीन से दुग्ध और उसके उत्पादों के आयात पर प्रतिबंध बढ़ा दिया है। खाद्य नियामक एफएसएसएआई ने तब तक प्रतिबंध का विस्तार करने की सिफारिश की थी जब तक कि बंदरगाहों पर सभी प्रयोगशालाओं का अपग्रेडेशन नहीं किया जाता। दरअसल यह अपग्रेडेशन विषैले रसायन मेलामाइन की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाना है। आपको बता दें कि चीन से आयातित दुग्ध सामग्रियों में इस रसायन की उपस्थिति का पता चलने के बाद इनके आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। मेलामाइन एक विषाक्त रसायन है जिसका उपयोग प्लास्टिक और उर्वरक बनाने के लिए किया जाता है। यह प्रतिबंध सबसे पहले सितंबर 2008 में लगाया गया था। भारत में उत्तर प्रदेश दुग्ध उत्पादन में अग्रणी राज्य है। बात करें फसाई की तो फसाई यानी Food Safety and Standards Authority of India. FSSAI की स्थापना खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 के तहत की गई है। फसाई की स्थापना विज्ञान आधारित मानक स्थापित करने, उनके निर्माण, भंडारण, वितरण, बिक्री और आयात को विनियमित करने और मानव उपभोग के लिए सुरक्षित और पौष्टिक भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए की गई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय फसाई के कार्यान्वयन के लिए प्रशासनिक मंत्रालय है। तो इस तरह भारत सरकार ने जिस देश से दुग्ध उत्पादों के आयात पर प्रतिबंध लगाया है या प्रतिबंध को विस्तार दिया है वह है चीन, option D. Question number six, BCCI ने हाल ही में women's T twenty challenge tournament की घोषणा की है। इस टूर्नामेंट के सभी मैच कहाँ खेले जाएंगे? A Chinnaswamy stadium Bengaluru, B Wankhede stadium Mumbai, C Sawai Mansingh stadium Jaipur या डी फिरोज शाह कोटला दिल्ली। बीसीसीआई ने हाल ही में women's T twenty challenge tournament की घोषणा की है। इस टूर्नामेंट के सभी मैच जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेले जाएंगे। इस टूर्नामेंट का मकसद क्रिकेट में महिलाओं को प्रोत्साहन देना है। टूर्नामेंट के लिए तीन टीमें बनेंगी और कुल चार मैच खेले जाएंगे। इन टीमों का नाम होगा सुपरनोवास, ट्रेल ब्लेजर्स, और वेलोसिटी। इस टूर्नामेंट में भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ियों के अलावा अन्य देशों की बेहतर महिला खिलाड़ियों को मौका मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका सही आंसर है option C Sawai Mansingh stadium Jaipur. Question number seven, CJI Ranjan Gogoi के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोपों की सुनवाई के लिए बने तीन जजों के पैनल के अध्यक्ष कौन हैं? A justice N V Ramana, B justice S A Bobde, C justice Indira Banerjee या D justice Arun Mishra. CJI Ranjan Gogoi के खिलाफ यौन उत्पीड़न के आरोपों की सुनवाई के लिए जस्टिस एस ए बोबडे के नेतृत्व में तीन जजों का पैनल गठित किया गया है। एस ए बोबडे के अलावा इस समिति के अन्य सदस्य हैं जस्टिस एन वी रमन और इंदिरा बनर्जी। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, इसका सही आंसर है option B justice S A Bobde. Question number eight, Bangladeshi खिलाड़ी सौम्या सरकार का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? A badminton, B judo, C football या डी क्रिकेट। बांग्लादेशी खिलाड़ी सौम्या सरकार का संबंध क्रिकेट से है। ये अभी इसलिए चर्चा में है क्योंकि ये पहले ऐसे बांग्लादेशी खिलाड़ी बन गए हैं जिसने ढाका प्रीमियर लीग में लिस्ट ए दोहरा शतक लगाया है। इससे पहले सरकार ने तीन अंतर्राष्ट्रीय शतक भी लगाए हैं। ये क्रिकेट विश्व कप 2019 के लिए बांग्लादेशी टीम का हिस्सा भी हैं। तो सौम्या सरकार का संबंध है क्रिकेट से, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल, 24 मार्च, 24 अप्रैल या 23 मई। देश भर में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के लागू होने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। 2010 में पंचायती राज दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी। बात करते हैं संविधान में पंचायती राज के लिए कहां-कहां जिक्र है। संविधान के भाग 9 में अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक पंचायती राज के प्रावधानों का जिक्र है। संविधान के अनुच्छेद 40 में नीति निदेशक तत्व के तहत भी पंचायत के गठन की बात की गई है। इसके अलावा संविधान की 11वीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को शामिल किया गया है। इन संस्थाओं को 29 विषय हस्तांतरित किए गए हैं। मौजूदा वक्त में सभी राज्यों में पंचायती राज का त्रिस्तरीय ढांचा काम कर रहा है, जिसमें सबसे नीचे ग्राम पंचायत आती है, मध्य में ब्लॉक और सबसे ऊपर जिला पंचायत का स्थान है। इसके अलावा अशोक मेहता समिति, जीवी के राव समिति, एल एम सिंघवी समिति और थुंगन समिति का संबंध पंचायती राज से है। गांधी जी के सर्वसाधारण को सर्वोत्तम लाभ की परिकल्पना को साकार करने के लिए पंचायती राज एक महत्वपूर्ण संस्था है।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 24 अप्रैल यानी आज। क्वेश्चन नंबर टेंथ, हाल ही में शुरू हुए एशियाई रेसलिंग चैंपियनशिप के पहले ही दिन निम्नलिखित में से किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? A Bajrang Punia, B Praveen Rana, C Yogeshwar Dutt या डी सत्यव्रत काडियन। हाल ही में शुरू हुए एशियाई रेसलिंग चैंपियनशिप्स के पहले ही दिन बजरंग पुनिया ने स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में कजाकिस्तान के स्यादबेक ओकासोव को हराया। बजरंग ने इससे पहले भी 2017 में आयोजित इस चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था। वहीं दूसरी तरफ 79 किलोग्राम वर्ग में प्रवीण राणा ईरान के बहमन मोहम्मद तैमूरी से हार गए और उन्हें रजत पदक से संतोष करना पड़ा, जबकि 97 किलोग्राम वर्ग में सत्यव्रत कादियान को चीन के हाओबिन गाओ ने शिकस्त दी और उन्हें कांस्य पदक से संतोष करना पड़ा। आपको बता दें कि एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप का आयोजन चीन के जियान में हो रहा है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बजरंग पुनिया। बात करते हैं आज के प्रैक्टिस क्वेश्चन की। आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने रामायण थीम पर विशेष मुहर या स्टाम्प जारी की है? मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर या नेपाल? आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें। कल कुछ नए सवालों और इस सवाल के जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।